है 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 आज मैं दिसी शुरी के बारे में बतनाने जा रहा हूं है दो दिन से मैं वीडियो ड़ी डाल रहा हूं क्योंकि उसे तवियत कुछ खराब था क्योंकि मैं भैक्षण लगवाया था भैक्षण की चलते कुछ दिस पुखार तो आज मैं कुछ कि स्वास्थ कुछ अच्छा देख रहा हूं तो आज मैं कि आपको दिसी शुरी के बारे में पतलाने जा रहा हूं तो देखिए दिसी थ्योरी एक क्रेंट दो परकार की होती है कि आप जानते ही होगे क्रेंट कि दो परकार की होती है एक एसे और दूसरी डिसी तो हम आज डिसी थ्योरी लेकर आये हैं इस थ्योरी में सर्कित के बारे में बतलाने जा रहा हूं कि सर्कित क्या होती है तो बिधूत करेंट प्रवाह के लिए सर्कित मिस परिपत तो बिधूत करेंट प्रवाह के लिए तैयार किया गया बंद वंपुर्ण मार्ग करेंट कहलाता है कि सर्कित कराता है कि कोई भी अगर शर्कित बनाएं तो आए पूर्ण बंद हो पूर्ण मार्ग बंद हो तभी वह सर्कित कहला है ला यह सर्कित बनाने के लिए में निम्लिखित पार्ट का रखना अनिवार्द है जैसे में पार्ट में आप सोर्स ओफ सप्लाइं और डिसी सर्कित बढ़ाने के लिए एडिसी सोर्स होने चाहिए सोर्स ओफ सप्लाइं नेक्स्ट है शेप्टि डिवाइस नेक्स्ट है कंट्रोलिंग डिवाइस शोथा है कंडक्टिंग डिवाइस और पच्वा है कंजुइंग डिवाइस यह पमजब डिवाइस हैं यह सर्कित बनाने से यह पांच डिवाइस की जरूर परती है तो देखें एक सर्कित बनाते हैं कि विदू सर्कित प्रवाद के लिए खोनकों से डिवाइस रखते हैं और कैसे त्यार किया जाता है प्रवाद प्रवाद के लिवाद के बनाने झाल झाल यш некотор यागर मुद काके जूंस तक जुब साच्पोल येद raw पर्बस्ट थαरी गलए galera और खाब येद थिएागर येवी तर रगा, येद कन.' ये विए शच्पत्गर and then छीजी प्यून्हार्या प्यूच्छर्या शीजी छीजी आले रुदें गार्या कि वो जो हो है है कि अपलाइब दीसी है तो अपलाएब इस यह जो है अब देखिए इस सर्कुट मैंने बनाया इस सर्कुट क्या कहता है कि किसी किसी बिदूर्ध सर्कुट का परवा के लिए कि अप्रियार किया गया ग्याँ कि अब देखी डिया जो है cancel कि बना नहीं है यह जो है कि अभी इसको मैं सरिकीप स्रकुट मैं नहीं कहुंगा है को इसमें कौंकों से हुए छे सेघ्यक है तो इसमें कौनkों से अफिल यहाय है की सुच्छ लेगा हुए है सोच सप्लाई हो गया स्थी दिवाइश हो सब्सक्राइब करनेक्टिंग और सब्सक्राइब हो जाएगे तो अब जो है टाइप सोफ प्रोपर्टी यह चार भागों में सर्किट को चार भागों में पाटा गया है यह चार प्रकार के होते हैं कि यह पालग जो अब ही मैंने बनाया प्लोज सर्किट को ही पूर्ण सर्किट कहा जाता है कि लोज सर्किट जीस परिपथ में तो है कि जीस परिपथ में उपहोक्ता यूक्ति में से कुर्ण परवाहित हो रही हो वह अवा इसमें पहक रूप्टी कौन है वह लैंप है जब तक लैंप में से बीदूद सरकुट परवाहित नहीं होता है तब तब वह अगत नहीं कहलेगा जैसे यहां से क्रेंट बैक्टी से पुजेटिव हो जाएगा यह नेगेटिव हो जाएगा तो इसा से जाएगी यह आपका फ्यूज के माद्राइब से ऐसे जाएगी एस देखिए अब ही ओबे रहे यहां जब हम इसको आउन करेंगे तो इस्विच आउन हो जाएगा और अब करेंट ऐसे जाएगी ऐसे जाएगी यह लाइम से होके लाइम प्रोशनी देना अस्टार्ट कर देगा आवा पीटर्न होके फीट पुर्ण का बैट्री में वार लख्रोंस पहुंच जाएगा तो यह पूर्ण सर्किट कर आता है उसी को हम क्लोज सर सर्किट क्या आता है कि जब की वह धृक्त्रon कि ना वुतनुल प्रवाहित करकर फिल्वा पूर्ण अस्थां पहलेता प्रफले अस्थां पर पहुंच आती है तो आतल पूर्ण सर्किट में ठीक अब एक ओपें सरकीट होती है जो है जो है सोर्स आफ सपलाई जो है वहां करेंट वहां से निकलती है अब पहुचा सब्सक्राइब यहां पर नहीं पहुंच पाता है तो अंधे ओप सर्कित देखिए ऑं कर दिये और ओफ पोजिशंस पोजिशन जब हो गया तो यहां को सर्कित हो जाएगा ओपें सर्कित क्या कता है कि परिकत में बिदूत करेंड परवाहित नहीं हो रही हो और उसका अनंत हो उसे open circuit करते हैं तो यह इधर अनंत है यहां आई में पहुंचे नहीं रहा है यहां open है या switch आपका on है और पूजिशन में switch है एक कहीं पर एक तार एगर ब्रिक कर गया है तो उस स्थिति में भी open circuit का लागा उस स्थिति में भोगता का लैंड या कोई भी जो समान जो है करन है वह नहीं चलेगा और नहीं चलेगा तो उसे open circuit कहा जाता है तो next stage है, the short circuit तो short circuit देखें यह कहता है कि किसी circuit में से में तर यह किसी circuit में से फेज वाइल कि इस इस पर कि यह हुआ है। इसमें फेल जो है फोटेटी है फेल में नुटरार अथवा अर्ज शुण वायर के सिधे संपर्ट में आ जाए तो सोड सर्कुट कहलाता है करने कतार पर जाए कि यह पुजेटी जो वायर निट्रल निच्छी जो निट्रल हो गया यहां से निट्रल जो है इस सिधे यह होगता के नहीं अगर नहीं पहुंच पाता है और सिधे यह आपको नगेटिव तार से मिल जाता है इधर लैंप के बाद में जाती है उस स्थिति में आपको सोड सर्कुट कहलाता है कि ओसर्कुट में क्या होता है अब देखे लेकर जाने का रास्ता दो हो गया एक यहां से जा रही है इतर से रहे हिम्हें जो क्रेंट जो है कि सोट जब भाती है किसी कंडुक्टर में डूरती है कि इतना जल्द मैं अपने दर निकला था उत पर उपन हुआ था उसी जगह मैं कितना जल्द मैं पहुच जाओं तो यहां-थी असे गाँ से इधर बाद की ओर आने की कोशिस करेगा तो उसमें क्या होता है वो डायरिक्ट यहां नहीं पहुस पाता है तो यहीं से क्रेंट वह रिटर्न होने लगता है जब दुरुस रट जाती है तो क्रेंट वह रिटर्न होने लगती है जिस रास्ते से आती है उसी रास्ते में यह लोगती है हाट सब्सट्रित होगा तो जीस रास्ते से क्रेंट आती है उसी स्ब्सक्री नीग जाती है तो वहां हुआब से क्रेंट आगे झोने वह पिछे की यह बैक करता जाती है कि जब बैक करेगा तो उस समय जाती है तो इसको ब्रश्ट करती है क्रते हैं को इस समय ध्यूज क्या होगा ज्यादा इसको विलेगा वह गल जाएगा और बैट्री जलने जलने से बच जाएगी उस तिती में इसको जब यह पुजेतिव और रगेटिव दुना आपसे शट जाते हैं तो उस तिती में उसको सोर्ट सर्किट कहलाता है बार है डिकेट सर्किट आपने देखा हुआ किसी भी उपकर्ण को जब हम चलाते हैं जैसे आईयरंड शीटर है यह कोई मोटर तो उसे एक करेंट आती है जब आप पकरते हैं उसको प्रेंट लगता है जटका लगता है तो क्या व्यूर्ण्ट जो है मोटर को नहीं मिल पाता है और उसके बोडी से पत्वासा लिख करता है और वोडी में लिख करने के कारण उसके दिवार से कर्ण असपस करता है और जटका लगता है वही एक क्रेंट होती है तो इसकता है कि लीकेज सर्कीट यदि किसी परिपत में फेजतार उपकरन की बोडी नम दिवार उसकी दिवार जो है नमी हो आगया हो अर्थ अथवा निट्रल लाइन को असपर्थ करने लगे तो बिधुधारा का कुछ अंच उपहुकता उप्ति में न पहुश पाता है तो उसे लिकेज सर्कीट कहते हैं कि उसे क्या कहता है लिकेज सर्कीट तो लिकेज सर्कीट जैसे यहां पर हम कि आईलन लगाते हैं कि आई लगा दिया है कि अधिया है कि इसके लिकेज सर्कीट में तो अगर यह शट रहा हो तो यह बड़ी में इसके बड़ी में यह करेंट आ जाती है अधिक और जब हम हैं पटटे हैं तो वह करता है तो हुआ है यह जाता है तो यह चार प्रकार प्रणाइन थे शर्कीट हैं यह पांचुप बद्र का सब्सक्यास भी आप एडेग्राव्स मैं ने आपको समझा दिया है तो आप लोग पढ़ेंगें और देखेंगें तो आज का वीडियो में यहीं समाप करता हूं